आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दूध से बनी हुई ऐसी recipe. आपने इससे पहले कभी भी नहीं खाया होगा। आप अगर एक बार इस recipe को ट्राई करेंगे तो आप इसके फ़ैन बन जाओगे। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट रहता है ये recipe. चलिए अभी इसको कैसे बनाते हैं दिखाती हूँ मैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा लीटर दूध लिया है। इसको हम लोग एक उबाल आने तक उबाल लेंगे। अभी हम लोग इसमें एक टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून चिली फ्लेक्स, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। हम लोग बेसिकली इसका मसाला पनीर बना रहे हैं। अभी हम लोग यहाँ पे दो टेबलस्पून विनेगर डाल देंगे और हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। तब तक दूध फट जाएगा नहीं, तब तक हम लोग विनेगर का यूज़ करेंगे। आप चाहे तो नींबू का भी यूज़ करके दूध को फाड़ सकते हो। देखिए अभी हाँ, हमारा दूध फट गया है, पनीर बन गया है। ऐसे पानी अलग से होने तक हम लोग दूध को फाड़ लेंगे। देखिए अभी मैंने यहाँ पे एक छन्नी लिया है, नीचे एक बाउल लिया है। कॉटन का कपड़े पे हम लोग छान लेंगे। इसके ऊपर हम लोग एक से दो ग्लास पानी डाल देंगे। इससे विनेगर की खुशबू आई होगी ना, वो चली जाएगी। अभी हम लोग ऐसे हाथ से उठा के इसका एक्स्ट्रा पानी निचोड़ देंगे ऐसे हल्के हाथ से। अगर अगर पानी रह गया तो भी चलेगा। ऐसे निचोड़ कर अभी हम लोग इसको एक दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़ी देर के लिए ठंडा हो जाए। ऐसे चम्मच से हम लोग अच्छे से फैला के रख देंगे और थोड़ी देर के लिए हम लोग इसे छोड़ देंगे। अभी देखिए थोड़ी देर के बाद हम लोग इसमें आधा टेबलस्पून नमक डालेंगे। थोड़ा ही नमक डालिए, हम लोग ग्रेवी में भी नमक का यूज़ करने वाले हैं इसलिए। देखिए अच्छे से हाथ से ऐसे आटे की जैसे मल लेंगे ताकि अच्छे से बाइंडिंग आ सके। ऐसा थोड़ा थोड़ा हम लोग हिस्सा लेकर इसको ऐसा टिक्की के शेप में बना लेंगे। अभी हम लोग ग्रेवी बना लेंगे इसका। इसके लिए मैंने यहाँ पे बड़ा सा पैन लिया है। आप भी इस तरह का पैन का यूज़ कीजिए। यहाँ पे मैंने चार टेबलस्पून ऑयल डाला है, एक टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। इसका अच्छे से कच्चा स्मेल जाने तक हम लोग इसको फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो ऑनियन को कट करके डाला है। अच्छे से थोड़ा सा गोल्डन कलर आने तक हम लोग फ्राई करेंगे। यहाँ पे सब्जियों को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अभी मैंने दो टमाटर को कट कर लिया था, अभी उसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम लोग। अभी इसमें हम लोग सूखे मसाले डालेंगे। आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा नमक, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे और बाद में इसमें हम लोग अभी थोड़ा पानी डालकर, इसमें ज़्यादा पानी का यूज़ मत कीजिए, थोड़ा सा ही पानी डालकर इसको अच्छे से पकने के लिए थोड़े दो तीन मिनट के लिए हम लोग ढककर रख देंगे। अभी दो तीन मिनट के बाद देखिए हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से पक गए हैं। अभी इसमें हम लोग आधा टेबलस्पून गरम मसाला, थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स करके हम लोग और थोड़ी देर के लिए इसको पकाएँगे दो तीन मिनट के लिए। देखिए अभी दो तीन मिनट के बाद हम लोग इसमें हमने बनाया हुआ था ना पनीर का टिक्किया, उसको इसमें डाल देंगे। मैंने इसमें ग्रेवी कम ही रखा है ताकि हमारे पनीर के टिक्की बनाया हुआ है ना जो ऐसे दिखे, इसलिए अभी हम लोग ढककर इसको वाप में ही, इसकी स्टीम से ही पनीर अच्छे से कुक हो जाती है। हम लोग अभी इसमें थोड़ा सा ऊपर से चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और दो, दो तीन मिनट के लिए हम लोग इसको ढक के स्टीम में ही कुक करने के लिए रख देंगे। आपने देखा कितना आसान है ये recipe और खाने में इतनी मज़ेदार रहती है। आप इसको एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाएंगे। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में बताइए आपको कैसा लगा। इस recipe को आप अब अगर आपके पास दूध फट गया है तो भी इस recipe को आप आसानी से बना सकते हो। अगर आपको video पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.